Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे indian constitution की जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं उन सब के टाइप्स के बारे में। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो आज हम बात करेंगे article 368 के बारे में, 368 जो आर्टिकल है उसके बारे में पूरे डिटेल में हम बात करेंगे। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. So जो article 368 है जो कि indian constitution के पार्ट 20 में है, वो आर्टिकल Parliament को पावर देता है कि वो constitution को अमेंड कर सकता है और किस तरीके से अमेंड कर सकता है उसका procedure भी उसमें दिया गया है। ओके, article 368 जो है इसके अकॉर्डिंग Parliament के पास पावर है कि वो किसी भी आर्टिकल को ऐड कर सकता है, किसी भी आर्टिकल को हसा-, हटा सकता है और वो किसी भी आर्टिकल को रिपील कर सकता है। बट वहाँ पे एक कंडीशन है कि वो जो आर्टिकल है जिसको कि हटाया जा रहा है या फिर ऐड किया जा रहा है या फिर रिपील किया जा रहा है, वो आर्टिकल indian constitution की जो basic structure है उसके साथ में कोई चेंजेस ना करे। ओके, और जो procedure है किसी भी आर्टिकल को अमेंड करने का वो तीन तरीके से किया जा सकता है Parliament के द्वारा, simple majority के द्वारा, special majority के द्वारा और special majority के साथ में जो state legislature है उनका ratification के द्वारा। ओके, सो एक एक करके हम बात करेंगे। जैसे फर्स्ट है simple majority के द्वारा, जैसे कि प्रेजेंट और वोटिंग जो है वो 50% से ज़्यादा होनी चाहिए, ये simple majority होती है। तो इसके हिसाब से इस simple majority के थ्रू Parliament कुछ सेक्शंस में अमेंडमेंट कर सकता है, जैसे कि किसी स्टेट का फॉर्मेशन करने में या फिर किसी स्टेट की बाउंड्रीज या फिर एरिया वगैरह या फिर नाम वगैरह है उन सबको चेंज करने में। ओके, और जो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स जो होती हैं स्टेट में, लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स जो होती है उन सबको बनाने में, क्रिएट करने में या फिर अबोलिश, अबोलिशन में, ठीक है। और जो सेकंड शेड्यूल जो है जिसमें कि इमोल्यूमेंट्स और अलाउंस की बात की जाती है, जो प्रेसिडेंट हो गया, गवर्नर, स्पीकर और जजेस जो है उन सब के, उसमें अगर कोई चेंजेस करने हो तो वो सारे चेंजेस simple majority से किए जाते हैं। ओके, और जो Parliament का जो कोरम होता है, मतलब कि मिनिमम नंबर्स ऑफ, uh, मेंबर्स होने चाहिए Parliament में, जिनके बिना मतलब कम से कम उतने मेंबर हो तभी जाके कोई Parliament का सेशन स्टार्ट होगा। तो वो अभी है 1/10 मेंबर होने चाहिए किसी भी Parliament के सेशन या प्रोसीडिंग को स्टार्ट करने के लिए। ओके, तो वो उसको कोरम बोलते हैं। और कोरम को भी, अ, जस्टिफाई या फिर मतलब डिफाइन कर सकता है अलग-अलग तरीके से simple majority के द्वारा अमेंड करके। ओके, और जो एमपीज जो होते हैं, मेंबर ऑफ Parliament जो होते हैं, उनकी सैलरी और अलाउंस को भी चेंज किया जा सकता है simple majority से।
और उसके अलावा जो Parliament का जो रूल ऑफ प्रोसीजर होता है, किसी भी तरीके से जिस तरीके से Parliament काम करता है उसके लिए भी अगर अमेंडमेंट करना हो तो वो सिंपल मेजोरिटी से किया जा सकता है। और उसके अलावा जो Parliament के जो मेंबर्स या फिर कमिटीज़ जो होती है उन सब के जो प्रिविलेज होते हैं उन सबको भी अगर चेंज करना हो तो सिंपल मेजोरिटी के द्वारा किया जाता है। और जो Parliament में जो लैंग्वेज होती है, जैसे इंग्लिश लैंग्वेज का Parliament में जो यूज़ किया जाता है उसको भी चेंज किया जा सकता है। ओके, और सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस हैं उनके नंबर्स को अगर चेंज करना हो तो उसके लिए भी सिंपल मेजोरिटी के द्वारा अमेंडमेंट किया जा सकता है। ओके, और सुप्रीम कोर्ट का अगर मान लो जुरिस्डिक्शन जो लिमिटेड होता है, अगर उसकी जुरिस्डिक्शन बढ़ाना हो तो उसके लिए भी सिंपल मेजोरिटी की ही रिक्वायरमेंट होती है। ओके, और ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो होती हैं, ठीक है, जो कि अभी करंटली 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, उन सब में अगर किसी भी लैंग्वेज को ऐड करना है, हटाना है, उन सब के लिए भी सिंपल मेजोरिटी की ही रिक्वायरमेंट होती है। और सिटीजनशिप जो होता है उसको एक्वायर करने के लिए या फिर उसके टर्मिनेशन के लिए सिंपल मेजोरिटी की ही ज़रूरत होती है। ओके, और जो पार्लियामेंट्स के जो इलेक्शंस होते हैं या फिर स्टेट लेजिस्लेचर के जो मतलब कि एमपी एमएलएज के जो इलेक्शन होते हैं उन सब के प्रोसीजर को भी अगर चेंज करने की अमेंडमेंट की जाए तो वो भी सिंपल मेजोरिटी से किया जा सकता है। यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड अगर कोई भी अमेंडमेंट करनी हो तो उसके लिए भी सिंपल मेजोरिटी की ही रिक्वायरमेंट होगी। ओके, और फिफ्थ शेड्यूल जो है, फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल जो है, जिनमें कि शेड्यूल्ड एरिया और शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात की जाती है, उनके एडमिनिस्ट्रेशन की, तो उन सब के लिए भी सिंपल मेजोरिटी की ही रिक्वायरमेंट होती है। ओके, और अब बात करते हैं हम स्पेशल मेजोरिटी के द्वारा कौन-कौन से अमेंडमेंट किए जा सकते हैं indian constitution में। स्पेशल मेजोरिटी मतलब 50% से ज़्यादा टोटल मेंबरशिप जो इतनी है उसके 50% से ज़्यादा की मेजोरिटी और उसके अलावा 2/3 members of the each house present plus voting. ठीक है, यहाँ पे जो टोटल मेंबरशिप की बात कर रहा हूँ 50% से ज़्यादा टोटल मेंबरशिप मतलब कि टोटल मेंबरशिप होनी चाहिए। ठीक है, ये नहीं कि कुछ वैकेंसी है या फिर कुछ लोग एब्सेंट है, उन सबको नहीं देखना है हमें। ठीक है, टोटल मतलब टोटल वाला। ओके, सो इस बेसिस पे कुछ अमेंडमेंट्स हैं जो Parliament में की जा सकती है स्पेशल मेजोरिटी के द्वारा। जैसे कि मान लो फंडामेंटल राइट्स में कोई अमेंडमेंट करनी है, जैसे कि राइट टू प्राइवेसी जो है वो फंडामेंटल राइट ऐड किया गया तो उसके लिए स्पेशल मेजोरिटी की रिक्वायरमेंट होती है। और उसके अलावा जैसे डीपीएसपी जो है, directive principle of state policies जो है, उन सब में अगर कोई भी डीपीएसपी को ऐड करना है, किसी को भी हटाना है, किसी भी डीपीएसपी में कोई छोटा सा सेगमेंट और ऐड करना है, तो उन सब के लिए भी स्पेशल मेजोरिटी की रिक्वायरमेंट होती है। ओके, और उसके अलावा जो भी सेगमेंट या कैटेगरीज जो है, जो कि फर्स्ट सेक्शन में जिसमें इस पे सिंपल मेजोरिटी से अमेंडमेंट किया जाता है, और जो थर्ड वाला जिसमें स्पेशल मेजोरिटी के साथ में स्टेट का रेक्टिफिकेशन की ज़रूरत होती है, उन कैटेगरी में जो नहीं आते हैं उनके अलावा बाकी सबको स्पेशल मेजोरिटी वाली सेक्शन से अमेंडमेंट की जाती है। ओके, सो, अब हमारे पास बचा थर्ड थर्ड में स्पेशल मेजोरिटी पार्लियामेंट की होनी चाहिए, उसके अलावा स्टेट्स की कंसेंट होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे स्पेशल मेजोरिटी जैसा कि मैं पहले बता ही चुका 50% से ज़्यादा टोटल मेंबरशिप का और 2/3 प्रेजेंट प्लस वोटिंग, ठीक है। और उसके अलावा जो स्टेट्स की कंसेंट है वो हाफ ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर की कंसेंट होनी चाहिए और उनका क्या डिसीजन होगा, ठीक है, क्या उनका एक्शन होगा उस बिल पे, उससे कोई मैटर करता ही नहीं है, ठीक है। ये बस एक मतलब फॉर्मेलिटी टाइप की चीज़ है। और इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट जो है जिनमें कि अमेंडमेंट की जाती है इस प्रोसेस के थ्रू, जैसे प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन है और उस किस तरीके से उस, उनका इलेक्शन होता है, उस प्रोसीजर को अगर अमेंड करना हो तो उसके लिए ये स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होगी और उसकी स्टेट्स की कंसेंट चाहिए होगी। और उसके अलावा जो एग्जीक्यूटिव पावर है यूनियन और स्टेट्स की, ठीक है, जो गवर्नर वगैरह इन सब के लिए भी स्पेशल मेजोरिटी और कंसेंट ऑफ स्टेट चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट वगैरह के लिए भी यही चीज़ चाहिए होंगी, ठीक है। और लास्ट टाइम जब हमने बात की थी वहाँ पे जजेस का नंबर बढ़ाने की, ठीक है, सिंपल मेजोरिटी के साथ सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनके नंबर बढ़ाए जा सकते हैं बस। और, और भी अगर कोई चेंजेस करना हो जो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट वगैरह में, जैसे हाई कोर्ट वगैरह की आ, क्या बोलते हैं, जैसे हाई कोर्ट, एक हाई कोर्ट को दो स्टेट या फिर एक स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी के साथ में जुरिस्डिक्शन बनाना हो तो इस स्पेशल मेजोरिटी के साथ में स्टेट की कंसेंट भी ज़रूरी होती है, ओके। और सेवन्थ शेड्यूल जो है उसका कोई भी लिस्ट जो है, सेंट्रल लिस्ट या फिर यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट जो है, उन सब लिस्ट में अगर कोई भी चेंजेस करना हो तो स्पेशल मेजोरिटी के साथ में स्टेट की कंसेंट ज़रूरी होती है, ओके। और अगर 368 आर्टिकल को ही, जो article 368 है, अगर इसको ही खुद ही अमेंड करना हो, ठीक है, तो इसको अमेंड करने के लिए भी जो पार्लियामेंट है उसकी स्पेशल मेजोरिटी होनी चाहिए और उसके अलावा स्टेट्स की कंसेंट होनी चाहिए, ओके। और इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट ये भी है कि जो पार्लियामेंट में जो स्टेट्स की रिप्रेजेंटेशन होती है, मतलब सीट्स जो होती हैं, किसी स्टेट की कितनी सीट्स होती हैं, उन सबको भी डिफाइन और अगर उनको भी अल्टर करना हो, चेंज करना हो, तो उनके लिए भी इस टाइप की मेजोरिटी की ही ज़रूरत होती है, ओके। यही थे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स article 368 से रिलेटेड, जो कि तीन टाइप से जिसको डिवाइड किया जाता है, सिंपल मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी और स्पेशल मेजोरिटी के साथ में स्टेट्स की कंसेंट, ओके। सो आज के लिए बस इतना ही। Hope you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.